Hi guys, welcome to our YouTube channel The Real Investment. Tata chemical stock के अंदर बहुत बड़ा बदलाव होने वाला है और ये बदलाव आपको अच्छा देखने को मिलेगा या फिर स्टॉक के अंदर कुछ बुरी बातें हमें देखने को मिलेगी। आइए इस बारे में डिटेल एनालिसिस जान लेते हैं। ये डिटेल में जानना आपके लिए क्यों ज़रूरी है? क्योंकि अगर Tata Chemicals स्टॉक के अंदर आपकी इन्वेस्टमेंट ऑलरेडी है तो आपके लिए एक राइट डिसीजन लेने में काफ़ी कारगर साबित हो सकती है और जो, जो न्यूली इसके अंदर इन्वेस्टेड करना चाहते हैं उनके लिए भी ये काफ़ी हेल्पफुल इन्फॉर्मेशन रहने वाली है। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं हम आगे। सबसे पहले आपको मैं सिक्स मंथ का चार्ट बताना चाहूँगी स्टॉक का। स्टॉक ने सिक्स मंथ में यहाँ पर रिटर्न कुछ खास नहीं दिए, eighteen point zero eight percent इस तक के स्टॉक ने यहाँ पर रिटर्न प्रोवाइड किया। लेकिन स्टॉक की जो जर्नी यहाँ से स्टार्ट होते हुए हमें देखने को मिल रही है, ये जो दो पॉइंट्स हमें देखने को मिल रहे हैं, ये काफ़ी इंक्रीजिंग लेवल पर यहाँ पर डिपेंड करते हुए देखने को मिल रहे हैं। और ये जो रिटर्न की प्रोसेस यहाँ पर हमें देखने को मिल रही है, जो कि काफ़ी कम लेवल पर स्टॉक का रिटर्न यहाँ पर देखने को मिल रहा है सिक्स मंथ के अंदर बात की जाए तो। लेकिन अब ये रिटर्न आपको पॉजिटिविटी की ओर मुड़ते हुए देखने को मिलेगा और रिटर्न ज़्यादा से ज़्यादा मिलने के चांसेस यहाँ पर कई गुना ज़्यादा बढ़ जाएंगे। अब ये बात मैं आपको किस वजह से कह रही हूँ इसके बारे में जान लेते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर कंपनी का focus, increasing focus on the renewable energy to drive demand for the soda ash. तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कंपनी यहाँ पर फोकस कर रही है कि रिन्यूएबल एनर्जी के अंदर यहाँ पर इंक्रीजिंग की जाए, जिसके वजह से ये सोडा की डिमांड यहाँ पर बढ़ते हुए हमें देखने को मिलेगी। अब इसके बारे में आप ये तो बात जान लिए। अब अगर डिलीवरी की बात की जाए स्टॉक के अंदर आज के दिन तो thirty point zero four percentage की डिलीवरी स्टॉक के अंदर उठाई जा रही है। बाइंग क्वांटिटी भी अच्छी है और बाइंग प्राइस भी स्टॉक के अंदर काफ़ी अच्छा यहाँ पर देखने को मिल रहा है। Tata Chemicals के अंदर अगर आप देखेंगे तो senior official sees the trend resulting in the commodity price ruling firm. तो यहाँ पर जो सीनियर ऑफिशियल्स होते हैं वहाँ पर से उन्हें उनको देखने को मिल रहा है कि ये जो प्राइस रिलेटेड यहाँ पर कमोडिटी के हमें जो ट्रेंड देखने को मिल रहा है रिजल्टिंग के रिलेटेड, वो काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है, जो कि यहाँ पर सीनियर्स ऑफिशियल्स यहाँ पर देखते हुए देखने को मिल रहा है। A huge and increasing focus on the renewable energy with the government and the private investment in such sources is strongly driving global demand for the soda ash and the particular flat glass in the solar application according to a senior Tata Chemical official. तो यहाँ पर ये ऑफिशियल तौर पर यहाँ पर स्टेटमेंट हमें देखने को मिल रहा है, जो कि अपने अंदर इंप्रूवमेंट करने के बारे में सोच रही है, जो कि ह्यूज क्वांटिटी में, not a small quantity, यहाँ पर बड़े पैमाने पे यहाँ पर इंक्रीजिंग करने के बारे में फोकस किया जा रहा है रिन्यूएबल एनर्जी का, जो कि ना केवल यहाँ पर प्राइवेट सेक्टर में बल्कि यहाँ पर गवर्नमेंट सेक्टर में भी इन्वेस्टमेंट के बारे में यहाँ पर सोर्सेस हमें देखने को मिल रहे हैं। अब increasing demand for the flat glass as the caused by the drivers is one large contribution factor towards the overall soda ash and the demand growth, and the one of these reason for the sustained upward firmness in the soda ash prices that Zarir Langrana, Executive Director of President and the Global Chemical Business Tata Chemical Limited. तो यहाँ पर एक बड़ा रीज़न इनके जो यहाँ पर एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है, इनकी वजह से भी यहाँ पर प्राइस के अंदर यहाँ पर बढ़ोतरी होते हुए हमें देखने को मिल रही है।
नेक्स्ट लेवल पर आप यहाँ पर देख सकते हैं जो कि यहाँ पर इनकी ग्रोथ के अंदर ज़बरदस्त तरीके से इजाफा देखने को मिल रहा है, जो टाइट डिमांड सप्लाई हमें देखने को मिल रहा है। Balance for the product with the most plants and the operating today at a high capacity utilization rate and likely to the persist with the no applicable and the signs of demand show slow down and the sustainable increase in supply. तो यहाँ पर सप्लाई बढ़ाने के बारे में सोचा जा रहा है और जितना ज़्यादा सप्लाई होगा उतने लेवल पर यहाँ पर लोगों के यहाँ पर कस्टमर्स हमें फैसिलिटी को जितनी जल्दी उनको प्रोवाइड करके देंगे उतना अटैचमेंट स्टॉक से ज़्यादा होते हुए देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर डिमांड्स थोड़ी स्लो डाउन हो गई, लेकिन सप्लाई यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा पैमाने पर यहाँ पर इंक्रीज़ किया जा रहा है। लेकिन सप्लाई का यूज़ तभी होगा जब डिमांड यहाँ पर हमें बढ़ते हुए देखने को मिलेगी। डिमांड होगी तभी तो सप्लाई का यहाँ पर यूज़ होते हुए हमें देखने मिलेगा। सिर्फ हम सप्लाई करते जा रहे हैं और उस चीज़ की डिमांड ही नहीं है तो यहाँ पर उसका कोई भी यूज़ होते हुए हमें देखने को नहीं मिलेगा। तो डिमांड एंड सप्लाई रूल यहाँ पर प्रॉपर तरीके से वर्क करना बहुत ही ज़रूरी है। The strong push upward the electronic mobility and the growth of the electric vehicles will be the second factor. तो यहाँ पर और एक फैक्टर हमें देखने को मिल रहा है जो कि यहाँ पर पुश पॉइंट साबित हो सकता है और फ्यूचर में भी काफ़ी अच्छे आपको रिटर्न प्रोवाइड करने के लिए एक बेस्ट रहेगा, जो कि इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स के रिलेटेड यहाँ पर मोबिलिटी जो ग्रोथ क्रिएट हो रही है ये एक अच्छा पॉइंट यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है। Soda ash is the key the raw material in the processing of the lithium. Lithium battery के रिलेटेड यहाँ पर बात की जा रही है। A key component of the lithium ion and the key component of the lithium ion batteries as the government seeks to the decarbonize the transportation sector, it is projected that demand for the electric vehicle will increase, driving demand for the electronic electric storage battery and the soda ash. Langrana said. जो यहाँ पर इनकी जो डायरेक्टर्स देखने को मिल रहे हैं वो लिथियम बैटरी के रिलेटेड यहाँ पर बात कर रहे हैं और लिथियम बैटरी का कितना यूज़ इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में होगा आप सभी लोग यहाँ पर जानते हैं और इसका यूज़ यहाँ पर लगातार आपको बढ़ते हुए देखने को मिलेगा। मतलब ये कंटिन्यू प्रोसेस चलती रहेंगी लिथियम बैटरी की और स्टॉक की भी ग्रोथ वैसे ही हमें कंटिन्यू इंक्रीज होते हुए देखने को मिलेगी। लार्जेस्ट प्रोड्यूसर की अगर यहाँ बात की जाए तो Tata Chemicals is the subsidiary of the Tata Group and is one of the world's largest producers of soda ash and the host prices have more than doubled since the start of the year, and this is, has also helped the firm to the stock price surge on the 25% year on year basis on the 912.03 Monday. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टाटा ग्रुप की एक कंपनी है Tata Chemicals, जो कि आपका पैसा साल में डबल करते हुए हमें देखने को मिलती है और उतनी एबिलिटी स्टॉक के अंदर भी हमें देखने को मिलती है। According to the trading economic website के हिसाब से बात की जाए तो soda ash prices has gain 110% since the start of the year. तो यहाँ पर स्टार्टिंग ऑफ द ईयर कौन सा स्टॉक ने यहाँ पर 110% तक की रिटर्न यहाँ पर प्रोवाइड करके दिए है। And as a per trading the contract of difference soda ash is the currently ruling at the 2837.50 and the Chinese yuan a ton at the 32,350, up 22% in the last 4 weeks.
तो लास्ट फोर वीक्स के अंदर इसके प्राइसेस में भी हमें तेज़ी बनते हुए देखने को मिल रहे हैं। इंडियन इंडस्ट्री के हिसाब से देखा जाए तो on the Indian soda ash industry he said that the sector is the completely placed to the stand on the its own and the has plant efficiency and the performance is good. तो यहाँ पर प्लांट की जो एफिशिएंसी है वो भी यहाँ पर वेल देखने को मिल रही है, साथ ही साथ स्टॉक का परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छा है and if not better than the similar process plants across the world including safety and the health environment parameters. तो यहाँ पर पूरी यहाँ पर वर्ल्ड लेवल पर यहाँ पर सेफ्टी और हेल्थ इन्वायरमेंट्स के यहाँ पर पैरामीटर्स यहाँ पर देखे जा रहे हैं। Tata Chemicals स्टॉक के अगर टारगेट प्राइसेस की बात की जाए तो 966 के स्टॉक के यहाँ पर टारगेट प्राइसेस निकल कर आ रहे हैं। तो Tata Chemicals स्टॉक के रिलेटेड सारी बातें हमें अच्छी देखने को मिल रही है, तो घबराने की कोई भी बात नहीं है। और Tata Chemicals अगर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के रिलेटेड यहाँ पर स्कोप कर रहा है तो आपका पैसा यहाँ पर अच्छी तरीके से बनेगा और आपके लिए यहाँ पर ज़्यादा रिस्क भी नहीं रहेगा। So thank you so much.